दोस्तों, हर कोई चाहता है खूबसूरत, बेदाग और जवां स्किन, पर प्रॉब्लम तब शुरू होती है जब एज के साथ साथ हमारे चेहरे पे फाइन लाइंस, रिंकल्स, स्किन का ढीला पड़ना, झुर्रियाँ, ये सभी स्टार्ट हो जाती हैं। और इसका बेस्ट सोल्यूशन है अपने फेस की मसाज करना। मसाज करने के लिए ऑयल से बेस्ट क्या हो सकता है, और जिसमें बात कर रही हूँ आज मैं coconut oil की, जो सबसे सस्ता है, ईजिली अवेलेबल है और आपके हर स्किन टाइप के लिए सूटेबल है, और जिससे मसाज करने से हमारी स्किन टाइट होती है, Wrinkles free होती है, लूज स्किन की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। और इसको किस तरह से लगाना है, किस तरह से बनाना है, ये मसाज से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि किस तरह से आप coconut oil को अपनी स्किन मसाज के लिए यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपको चाहिए coconut oil, जितना आपको नीड है उस अकॉर्डिंग आपको coconut oil लेना है। और थोड़ा सा ऐड कर दिया है एलोवेरा जेल, जो हमारी स्किन के हाइड्रेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ऐड करने वाली हूँ मैं इसमें एक छोटा चम्मच कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी नहीं है तो किचन हल्दी की मात्रा कम करनी पड़ेगी। कस्तूरी हल्दी आपकी स्किन में वो चमत्कारी इफ़ेक्ट लेकर आती है कि जिसे आप महसूस करेंगे रेमेडी इस्तेमाल करने के बाद। अब ऐड कर रही हूँ मैं इसमें आधा नींबू, क्योंकि सर्दियों के मौसम में जो स्किन काली पड़ रही है, गंदगी जमा हो गई है, टैन जैसा फील होता है, वो सारी चीज़ों की प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला है नींबू। डायरेक्टली नींबू को अप्लाई नहीं करना चाहिए, बट आप किसी भी चीज़ में मिक्स करके उसको अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसको इस तरह से मिक्स कर लिया है और मिल गया है एक क्रीम जैसा टेक्सचर। और अब इसको बिल्कुल क्लीन फेस पे आपको अप्लाई करना है। नाइट टाइम बेस्ट रहेगा अप्लाई करने के लिए। तो हाथों में थोड़ा सा ले लिया है मैंने और इसको दोनों हाथों को रब करके गरम सा कर लेंगे। और जब आप इसको अपने फेस पर अप्लाई करते हुए मसाज करेंगे तो इसका जो इफ़ेक्ट है वो डबल होने वाला है। तो हल्के हाथों से मसाज करना है आपको, नीचे से ऊपर की तरफ फेस को अपलिफ्ट करना है। और ये जो प्रोसेस होता है ये आपकी स्किन को टाइट करता है, जिससे ड्रूपिंग आईलिड्स की जो प्रॉब्लम होती है और जो रिंकल्स की प्रॉब्लम होती है, आंखों के आसपास जितनी ज़्यादा स्किन जो है वो सिकुड़ी सी फील होती है, तो ये सारी समस्याएं मसाज से और coconut oil की इस रेमेडी से सॉल्व होने वाली हैं। तो इस तरह से आपको अपने फेस पे कंटिन्यूअस मसाज करना है और ये कुछ ही देर में देखिए बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाएगी। बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेंगे, बस ज़रूरत है फेथ के साथ रेमेडी को ट्राई करने की। दोस्तों, coconut oil आज से नहीं, बहुत पुराने समय से हमारी स्किन केयर के लिए इस्तेमाल होता जाया है, जब केमिकल वाले बॉडी लोशन, मॉइस्चराइज़र, इन सब का यूज़ नहीं होता था। और आज तक हमारी दादी, नानी, मम्मी लोगों की स्किन जो है वो हमसे ज़्यादा ग्लो करती है। फेस को वॉश नहीं करना है, इसको इसी तरह से लगा रहने देना है। तो ट्राई करिए इस रेमेडी को और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के वीडियो के लिए। Thank you so much for watching.